असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है तैमूर परवेश और आज हम स्टार्ट करते हैं आट्टोकैट 2015 में लेसन नम्मर 25 आज की इस लेसन में हम देखेंगे कि आट्टोकैट में आप अब्जेक्ट के ओपर टेक्स किस तरह लिखते हैं तो स्टुडेंट उसके लिए मैं आट्टोकैट को ओपन करता हूँ पहले मैं आट्लाइन को देखता हूँ आट्टो एंजर्ट मुल्टी लाइन टेक्स्ट मुल्टी लाइन टेक्स्ट एन आट्टोकैट आप मुल्टी लाइन टेक्स्ट की स्टा एंजर्ट करते हैं में नहीं तो इनोटेट्स भी आपके पास यह आता है, multiland text और single land text यहाँ भी आपके पास use होता है अब इनका function क्या होता है किस तरह use किया जाते है इसके उपर में discuss करूँगा और multiland text और single land text की जो short command है T है text की जो short command है T E I think complete अपने text लिखना होगा इसी short command T E X T है खाली T जो command है multiland text के लिए होती है और single land text होता है उसके लिए अपने सिफ text T E X T लिखना होगा अब मैं यहाँ पर आपके बताता हूँ text में multiland text और single land text होगा उसके लाब आपके पास जो text का option होगा वो होगा जी I think format में text का style है देख सकती है यहाँ पर draw में text होगा इसके लिए हम इससे लिए तो मैं खाली पहले यह तक्स ने टेक्स लिखता हूं तो देखेगा कि हम आपस single line text अप्राय होगा text क्या रहा specific start point यह start point है height केती ही देनी है, height भी आप दे सकते हैं आप यहां से मैं इसको rotation 0 है, 0 ही करके enter करता हूं एक देखें एक area मार पस आ गये हाप इसमें आप text लिख सकते हैं अभी जो text है, hello world के नाम से जो text है, इसमें देखें ना तो size change हो रहा है कहीं से यहां से मैं size change करता हूं इसका देख सकते हैं size वारे नहीं change होता जो text होता है, size वारे चेंज होता है, color वारे चेंज नहीं होता जबके आपका size इसमें जो आप देते हैं वह आप देते हैं, आप t enter करतों जब मैं, t enter, sorry t to multiland text के लिए, text के लिए t e x t है, single text के लिए, text, कहते है specify start point, specify height, height देना, height, height में यहां से देते हूं 10 foot, specify rotation 0, enter, अब देखे हैं यहां पे, अब यह 10 foot का आगया है, size का, hello world, देख सकते हैं, rotation क्या होती है, इसमें rotation अब किसी चेंज करते हूं, उसके ओपर भी आप में discuss करता हूं, text t e x t लिखता हूं में, first point, 5 foot का text लिखता हूं, rotation इसको देता हूं, 45 की rotation में, text देना चाहता हूं, लिखना चाहरा हूं, 45 की rotation में, आप देखें, hello world लिखा गया है, देख सकते हैं, escape को button press करें, जोई cancel हो जाएगा, t e x t enter, अब देख सकते हैं, 10 foot, space where first point पी क्लिक करें, t e x t enter, इस point से start करता हूं, 10 foot text लेना चाहरा हूं, और 0 rotation देना चाहरा हूं, तो यह उसी दा style हो जाएगा, next text यह तो था, multi line text के लिए, single line text के लिए, आप insert करते हैं, text लिखते हैं, देख सकते हैं, लिखा हूए, multi line text के लिए, m text आप लिखेंगे, तो multi line text आपका apply होगा, आप देख सकते हैं, यहां फिर आप only t enter करें, t, text के लिए अप्लाए होगा, इसके लिए अपने range देने, कुछ एरिया देने, select करें, यह area के अंदर में text लिखना चाहर हो, देख सकते हैं, और, इस text का size बनाना है, कम करना है, आप यहां size कम ज्यादा कर सकते हैं, यह standard size है, size में यहां से इसका, कम ज्यादा करना चाहर हो, तो size आप कम करें, कम ज्यादा कर सकते हैं, इसको, मैं 5 short का size है था है, इसको, 5 short का size आपका देख सकते हैं देख सकते हैं, यहां भी यह आ गया, अब यह हेलो वर्ड मर्पस आ गया है, इसको मैं बोल्ड में इसको कॉपी करता हूँ, CTRL-C C, P, C, Shortman होती है, यहां पर, Hello World, Right Click करता हूँ, Copy, CTRL-C CTRL-V, देख सकते हैं, अब यह जो style है, style को मैं यहां से इसको, for example, बोल्ड कर दिया मैंने, इसका writing style मैंने change कर लिए, for example, aerial, यहां से मैंने style change हो जा, अब मैं जाता हूँ, यह style जो यह विला style है, यह नीचे वानों पर भी apply हो जए, तो इसको select करके, आप match पर click करें, और नीचे वारे style को select करें, देखें, नीचे वारे match हो गए, उसमें भी underline हो गया, color का style भी, text का style भी change हो गया, next उसके बाद underline का आप पता चल गया, यह इसका function क्यों होता है, italic, italic होता है, थोड़े तिर्शा करने के लिए, तिर्शा हो गया text, थोड़े zoom करता हूँ, तिर्शा हो गया, यह straight हो, इसके बीच में से line देने के लिए, आप straight हो apply करें, देखें इसके बीच में से line जा रही है, style है, यह भी एक, यह underline नीचे इसके line आजाएगी, यह इसके open line आजाएगी, आप देख सकते हैं, इसके apply करना तक आपको इजी लिए नजर आए, underline करते हैं, इसके नीचे line आगिया है, यह करते हैं, इसके open line आगिया है, आप देख सकते हैं मेरे पास यहां पर, for example, मैं यहां पर लिखता हूँ, x square, x को square बनाना चाहरा हूँ, यह नीचे यहां पर लिखता हूँ, x2, मैं इस 2 को square बनाना चाहरा हूँ, x का, select करता हूँ, और यहां पर इस pattern पर क्लिक करता हूँ, square बन गया, base बनाना चाहरा हूँ, नीचे क्लिक करता बन जाएगा राइटिंग स्टायल आप राइटिंग स्टायल चेंज कर सकते हैं क्लिक करें यहां पर अपर केस है लोर केस क्लिक करें सारा का सारा स्माल में आ जाएगा अपर केस पर क्लिक करें सारा का सारा का सारा का सारा स्माल केस में आ जाएगा style आप यहां से change करें राइटिंग, aerial style है जो भी आप style देना चाहें by layer पे आपने colors कर देना चाहें आप यहां से color दे सकते हैं देख सकते हैं, color change होगा इसका clear remove character formatting, click करें remove हो जाएगा जो भी आपने formatting दीविया, color गारा दिया वाइग जो भी चीज आपने दीविया clear remove paragraph formatting, paragraph की फार्मिटिंग को यह remove कर देगा और remove all formatting, जितनी भी अपने formatting दीविया, सारी सारी को कर देगा remove सब को मैं यहां select कर तो है, इन में format change किया है, मैंने इसको italic किया है underline किया है, इन सब की formatting को चाहिए खतम करना चाहता हूँ, remove all formatting में क्लिक करता हूँ देखें सब की formatting की होगी, यहां पर खतम हो गया, next आप पस, top right है यहां से move हो जाते है, left side पर चला जाएगा, right पर चला जाएगा, देख सकते है text है, text को आपने style, इसको move करना है यहां से, bullets number आपने apply करना है, for example, enter करता हूँ इनको में select करता हूँ, bullets और number apply करना चाहरा हूँ, तो यहां पर आप click करें, numbering अपने apply करने, click करें, numbering आजाएगी, देख सकते हैं, letters, lore case है, upper case है, bullets apply करता है, click करें, bullets आजाएगे, यहां पर, इसके साथ, कुछ भी नहीं देना, तो आप इसको off कर दें, numbering और bullets को off कर दें, line spacing में बढ़ाना चाहरें, आप तो line spacing देखें, बढ़ रही है, नहीं देना चाहरें, तो 1.0 करें, 1.0x आजाएगी, text को आपने move करना है, इसको center में लेके आना चाहरें, इस पूरे page के, यहां से center में चला जाएगा, आप देखें, right पी चला गया, देख सकते हैं, में for example, यह, क्योंकि मिरे पास area ज्याद है, आप यहां पे आप देखें, area बहुत ज्याद है, मिसका area कम करता हूँ, अब आप देखेंगा, click करें यहां पे, देखें, center में चला गया है, right चला जाएगा, justify चला जाएगा, distribute हो जाएगा, पूरे के पूरे page पे, justify कर दिया है, text को column में convert करना चाहरे हैं, तो आप column भी बना सकते हैं, for example, में सारे उस लेख करता हूँ, copy करता हूँ, control c, text बहुत सी अध़ बन गया, पूरे text को मेंने select किया, यह पिर में controls, escape करता हूँ, तुबारे से start करता हूँ, तुबारे से start करता हूँ, tree enter, text का size मेंने कित्म दिया था, यहां से आप वो size दे दे, पांच फूट मेंने size दिया था, इसका, इस लेख करता हूँ, copy करता हूँ, control c, control v, control v, control v, control v, तोड़ा सा इसको में बढ़ाता हूँ था, रोजे इस पे, okay, control c किया, control v, control v, यहां तक लिक लिए, यहां तक लिक लिए, आप इसको में change करता हूँ, कॉलम में तो आप देखें, यहां पे क्लिक करें, number of column है, no column, column अपनी देना चाहरे, आप column में distribute करना चाहरे, तो यहां से अपने column को start करना, static column, two, three, four, four column पे इसे distribute करना चाहरे हूँ, तो आप टेक्स का अपका, four column में हो जाए, लेकिन उसके लिए में column को मैंने, यहां से adjust करना होगा, no column, column में नहीं है, dynamic column, auto height, देख सकते है, manual height, static column, insert column, break, enter, तो यहां से आप इसको column में convert कर सकते है, column settings में जाए, और dynamic और, यह बाई default settings में आपने चेर्ट चाहर नहीं करना है, यहां से आप सिंबल देते हैं, electrical का सिंबल आग गया, यहां से आप सिंबल देते हैं, electrical का सिंबल आगए, कोई भी other सिंबल है, यहां पर click करें, तो काफ़ से इस सिंबल है, जो भी आपको सिंबल चाहिए, आप उसको insert कर लें, select करें, select करें, copy कर लें, तो इस सिंबल जितने भी आपस यहां पर insert कर सकते हैं, spelling grammar check है, को spelling mistake है तो उसको आप check कर सकते हैं, edit है, find, replace है, find, कोई word आपने find करने, आप find कर सकते हैं, यहां पर आप जाएं, spelling check, mistake हम रपस कोई भी नहीं है, spelling ठीक है, इसलिए spelling mistake नहीं देगा, dictionary में add करना चाहरा नहीं कर सकते हैं, find and replace है, find क्या में करता हूँ, मैं hello, hello को find करता हूँ, यहां जाएं, hello देखें, आपको बता रहा है, replace करता हैं, hello को high के साथ, replace all करते हैं, देखें, जहां पर जितने भी hello हैं सब के साथे, replace होगें high के साथ, आप देख सकते हैं, तो यह कुछ टेक्नीक से आपके text के लिए apply की जाती थी, तो अब इसको मैं यहां पर close करते हूँ, तो अब मापस देखें, text नमापस apply हो गया, देख सकते हैं, text apply हो गया, delete करने text को दूर यहां पर click करें, और delete का button प्रेस करने text delete हो जाएगा, तो यह था यह multi line text and single line text, उमीद करता हूँ, आपको इस lesson के समझ आई होगी, text हम किस तरह insert करते हैं, text पे काम किस तरह करते हैं, इं